तो आज हम बनाएंगे एक ऐसी चटपटी चटनी जो आपके स्वास्थे के लिए भी बहुत ही लाबताइक है ये है करी पत्ता, करी पत्ती में केल्शियम, फास्फोर्स, विटाविन B2, B6 और B9 भरपूर मात्रा में होता है जो आपके बालों को घना, काला और मजबूत बनाए रखता है इसके नीमित सेवन से वजन घटता है, चहरे की रोनक बढ़ती है करी पत्ते में एंटी आक्सिडेंट, एंटी वेक्टिरियल और एंटी फंगल गुन होते हैं इसलिए ये तवचा के लिए बहुत ही फायते मन्द है तो आप अपने डाइट में इसे रोजाना सामिल करें अगर खाली पेट इसे चबा-चबा कर खाते हैं तो भी ये बहुत ही अच्छा है और हरी मिर्च, हरी मिर्च में विटामिन A, C, B, 6, आईरन और बहुत सारे ऐसे मिनरल्स होते हैं हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही लाबतायक है ये है हरा धनिया हरे धनिये की पतियों में अच्छे मात्रा में फाइबर, आईरन, मैगनेशियम, विटामिन C, विटामिन K और प्रोटीन होता है अगर आपको थाइरेड की समश्या है, तो इसे अपने डाइट में रोजाना सामिल करना चाहिए हरा धनिया जो है हमारे स्वास्ते के लिए बहुत ही लाबतायक है वजन भी घटाने में बहुत ही समार्थ है अगर आपका थाइरेड से भी वजन भड़ता है तो भी इसका सेवन सुवे सुवे खाली पेट करना चाहिए यह बहुत ही अच्छा रहता है और नारियल जो है उसके बारे में तो आप जानते ही है नारियल बहुत ही अच्छा होता है इसका कुछ लोग जो है उपर काई ब्राउन छिलका उतार कर फैंक देते हैं इसे फैंकना नहीं चाहिए इससे भी अपने डाइट में सामिल करें और इस चेटने में चाहिए हमें नमक और दही दही भी शेहत के लिए बहुत अच्छा है इसमें वीटामिन 6 वीटामिन 12 होता है जो हमारी स्वास्थे के लिए बहुत ही अच्छा है दही भी हमें हमारी डाइट में रोजाना सामिल करना चाहिए अब इन सब ही चीजों को मिक्स करके हम एक चटनी बनाएंगे जो बहुत ही जाकेदार होगी इने बारिक-बारिक कू ब्राइंड में डाल दिया है, अब हम इसकी चटनी बनाएंगे, बहुत ही जायकेदार बनी है चटनी, कलर भी इसका बहुत ही प्यारा लगता है, देखते ही खाने का मन करता है, आप इसे अपने बोजन में सुबह शाम दोनों टाइम सामिल कर सकते हैं, चाहे तो नास्ते में प्राठे के साथ भी खा सकते हैं, ये चटनी जो है स्वास्ते के लिए बहुत ही अच्छी है, शाथ में ये जो भी आप खाना खाते हैं, उस खाने के फैट को भी कम करती है, और आपका वजन भी नहीं बढ़ने देगी, जायका भी बढ़ाएगी, साथ में आपके मूड को भी फ्रेस रखेगी क्योंकि इसमें करीपता है, हरा धनिया है, हरी मिर्च है, जो हमारे साथ से के लिए बहुत ही अच्छा है